पंडित धीरेन्द्र शास्त्री के नाम पर गोरख धंधा, मुस्लिम युवक की करतूत उजागर। बता दे, मध्य प्रदेश के छतरपुर के बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित धीरेन्द्र शास्त्री अब देश विदेश में मशहूर हो चुके हैं। ऐसे में उनके नाम का दुरुपयोग भी खूब किया जा रहा है। बता दे, बागेश्वर धाम सरकार पंडित धीरेन्द्र शास्त्री कथा वाचन करते हैं और उनकी कथा के नाम पर सबसे ज्यादा ठगी की जा रही है। यहाँ तक कि मुस्लिम युवक भी उनके कथा कराने के नाम पर गोरख धंधा चला रहे हैं। ऐसे ही एक युवक की पोल खुल गई है। यह युवक पंडित धीरेन्द्र शास्त्री की कथा के नाम पर लोगों से चंदा वसूल रहा था। बता दें, मुस्लिम युवक पर पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है। बता दें, अवैध चंदा वसूली का यह काम शिवपुरी जिले में चल रहा था, जहां मुस्लिम युवक अपने एक साथी को लेकर टीला गांव पहुंच गया और पंडित धीरेन्द्र शास्त्री की कथा के नाम पर नकद राशि के साथ अनाज भी दान के रूप में मांगने लगा। इस दौरान गांव वालों को इन युवकों के हाव भाव और बातों से कुछ शक हुआ तो उन्होंने पुलिस बुलवाकर दोनों को गिरफ्तार करवा दिया। ग्रामीणों के लिए खुशखबरी, जल्द आपके इलाके से बड़े शहरों तक चलेंगी सरकारी बसें। जी हां, मध्य प्रदेश सरकार बहुत जल्द 19 साल से बंद पड़े हुए मध्य प्रदेश सड़क परिवहन निगम को खोलकर दोबारा सरकारी बसों की सेवा शुरू करने वाली है। इसे दोबारा से शुरू करने के लिए परिवहन विभाग को प्रस्ताव भेजा गया है। वहीं निगम के शुरू होने के बाद बसों का संचालन सबसे पहले उन ग्रामीण क्षेत्रों में किया जाएगा जहाँ निजी बस सेवा उपलब्ध नहीं है। आपको बता दें कि साल 2005 में तत्कालीन सरकार ने मध्य प्रदेश सड़क परिवहन निगम को बंद कर दिया था। वहीं प्रदेश के सड़क परिवहन निगम को दोबारा से शुरू करने का प्रस्ताव मुख्य सचिवालय कार्यालय की ओर से परिवहन विभाग को भेजा गया है। mp में अब हर महीने बदलेंगे प्रॉपर्टी के दाम। बता दें, मध्य प्रदेश में अब प्रॉपर्टी की कलेक्टर गाइडलाइन हर तीन महीने में बदलेगी, जिससे डेवलपमेंट और अन्य गतिविधियों के कारण प्रॉपर्टी के दाम में होने वाली वृद्धि को दर्शाया जा सकेगा। बता दें, मुख्यमंत्री मोहन यादव ने वाणिज्यिक कर विभाग की समीक्षा के दौरान कलेक्टर गाइडलाइन को डायनेमिक बनाने के निर्देश दिए हैं। इसके अलावा उन्होंने जीएसटी चोरी पर रोक के लिए प्रभावी कार्रवाई करने को कहा है। बता दें, मध्य प्रदेश में वर्तमान में स्टैम्प ड्यूटी की दर नौ पॉइंट पाँच प्रतिशत है और रजिस्ट्रेशन चार्ज तीन फीसदी है। हालांकि यदि आप महिलाओं के नाम पर संपत्ति खरीदते हैं तो दो प्रतिशत की छूट दी जाती है, जिससे दर घटकर सात पॉइंट पाँच प्रतिशत हो जाती है। यही कारण है कि मध्य प्रदेश में महिलाओं के नाम पर संपत्ति की खरीदारी अधिक हो रही है, क्योंकि उन्हें स्टैंप ड्यूटी पर छूट दी जाती है। इसलिए मध्य प्रदेश में अब प्रॉपर्टी के दाम हर तीन महीने में बदलेगी। kamalnath को मिलने वाली है बड़ी जिम्मेदारी। लोकसभा चुनावों में छिंदवाड़ा सीट हारने के बाद kamalnath प्रदेश कांग्रेस में ही अलग थलग खड़े नजर आ रहे थे, लेकिन बीते दिनों kamalnath की दिल्ली में राहुल गांधी से हुई मुलाकात के बाद एक बार फिर इस बात की अटकलें तेज हो गई हैं कि kamalnath एक बार फिर सक्रिय राजनीति में वापसी करने वाले हैं और उन्हें जल्द ही पार्टी में बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है। वहीं kamalnath के साथ ही mp कांग्रेस के दो और नेताओं को पार्टी का राष्ट्रीय महासचिव बनाए जाने की उम्मीद जताई जा रही है। बता दें, कांग्रेस के अंदर चर्चाएं हैं कि kamalnath को राष्ट्रीय स्तर पर बड़ी जिम्मेदारी सौंपी जा सकती।
है। सेना के जवान का ऋणी रहेगा देश, परिजनों को सरकार देगी एक करोड़ रुपए। बता दे, कटनी जिले के विजय राघवगढ़ तहसील के हरदुआ गांव में आर्मी के जवान प्रदीप पटेल को अंतिम विदाई देने लोगों का सैलाब उमड़ पड़ा है। बता दे, सिक्किम के पाक्योंग में कटनी जिले के विजय राघवगढ़ तहसील के हरदुआ गांव के सेना में वाहन चालक प्रदीप पटेल की दो दिन पहले सड़क दुर्घटना मौत हो गई थी। उनके साथ ही तीन अन्य जवान भी मारे गए थे। इससे पहले सेना के विशेष विमान से प्रदीप का शव खजुराहो एयरपोर्ट लाया गया था, जहाँ मोहन यादव ने जवान को श्रद्धा सुमन अर्पित किए। वहीं इस मौके पर मुख्यमंत्री मोहन यादव ने कहा कि प्रदीप पटेल के अद्वितीय योगदान और समर्पण के लिए यह देश उनका सदैव ऋणी रहेगा। वहीं मोहन यादव ने उनके माता पिता को राज्य शासन की ओर से एक करोड़ रुपए की धनराशि उपलब्ध कराने की भी घोषणा की। दिग्विजय सिंह ने फिर बीजेपी और आरएसएस पर बोला हमला। बता दें, पूर्व मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद दिग्विजय सिंह ने शनिवार को सीपीआईएम के दफ्तर में प्रेस वार्ता की। इस दौरान उन्होंने बीजेपी और आरएसएस को लेकर कई बयान दिए हैं। दिग्विजय ने कहा, मुसलमानों को हिटलर की तरह आरएसएस टारगेट कर रहा है। वहीं छतरपुर मामले को लेकर उन्होंने वीडी शर्मा को नपुंसक कहा है। साथ ही दिग्विजय ने कहा कि अंग्रेजों ने जैसे हिंदू मुस्लिम को अलग किया, उसी से सीख लेकर आरएसएस भाजपा काम कर रही है। दिग्विजय सिंह ने कहा कि इंडिया गठबंधन के सदस्यों ने छतरपुर में मुसलमान परिवारों के साथ हुई ज्यादती की घटनाओं की रिपोर्ट बताई। वहीं दिग्विजय ने बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा को नपुंसक बताते हुए कहा है कि वीडी शर्मा मुझे आतंकियों का हिमायती मानते हैं तो उनकी नपुंसकता पर मुझे निराशा होती है। आगे उन्होंने कहा कि देश में जो गवर्नेंस ऑफ नरेंद्र मोदी चल रहा है उसमें तुम भी खाओ हमको भी खिलाओ वाली नीति लागू है। बता दे, दिग्विजय ने कहा कि भिंड में मुसलमानों का घर गिराने के मामले में भी न्यायालय जाएंगे और खुद मुकदमा लड़ेंगे। मध्य प्रदेश के बाद राजस्थान में भी लागू होगा ये पढ़ाई का मॉडल। मध्य प्रदेश में डॉक्टरी की पढ़ाई हिंदी भाषा में शुरू होने के बाद दूसरे राज्यों के लिए भी विचार विमर्श का विषय बन गई है। इस कारण राजस्थान सरकार का एक प्रतिनिधिमंडल हिंदी में मेडिकल की पढ़ाई को समझने के लिए राजधानी भोपाल आएंगे। राजस्थान का स्वास्थ्य विभाग का यह प्रतिनिधिमंडल आकर हिंदी में मेडिकल की पढ़ाई के मॉडल को समझेगा। इसके बाद सरकार को प्रस्ताव भेजेगा। वहीं गांधी मेडिकल कॉलेज के अफसर ने बताया है कि कई प्रदेशों ने हिंदी मेडिकल की पढ़ाई के लिए संपर्क साधा, लेकिन इसमें सबसे ज्यादा दिलचस्पी राजस्थान सरकार ने दिखाई है। योगी के नक्शे कदम पर मोहन, यूपी का कौन सा मॉडल बना मध्य प्रदेश के लिए नजीर? जी हां, उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ के अंदाज में एक्शन दिखाने के बाद अब मध्य प्रदेश के cm mohan yadav प्रदेश का राजस्व बढ़ाने के लिए यूपी मॉडल को mp में लागू करने की तैयारी में दिखाई दे रहे हैं। इसके लिए बाकायदा कमर्शियल टैक्स डिपार्टमेंट को ताकीद की गई है कि वह यूपी में आबकारी नीति की स्टडी करके रिपोर्ट सौंपें। वही असल में यूपी की नई आबकारी नीति में योगी सरकार ने कई कड़े फैसले लिए हैं, जिसमें बार की रिन्यूअल प्रोसेसिंग फीस बढ़ाने के अलावा अहम फैसला ये है कि बिना आबकारी विभाग की अनुमति के पुलिस या कोई भी और एजेंसी शराब, भांग या बियर की दुकान सील नहीं करा सकेगी। बता दें, mp में मोहन सरकार आबकारी से जुड़े अपराधों पर काबू करने और राजस्व बढ़ाने के लिए अब यूपी मॉडल का रुख कर सकती है। वहीं cm mohan yadav ने वाणिज्यिक कर विभाग की समीक्षा बैठक में अधिकारियों को इस मामले में निर्देशित किया है।
मानसून ट्रफ लाइन ने बदली दिशा, प्रदेश के 23 जिलों भारी बारिश का अलर्ट जारी। मध्य प्रदेश में मौसम ने अपने दो रंग दिखाने शुरू कर दिए हैं। एक हिस्से में भारी बारिश हुई तो एक हिस्से में तेज धूप निकली थी। बता दें, शनिवार को प्रदेश की राजधानी भोपाल, आगरमालवा, राजगढ़, छिंदवाड़ा, श्योपुर और नर्मदापुरम में भी भारी बारिश देखने को मिली है। वहीं आज श्योपुर में बिजली गिरने से पाँच लोग झुलस गए। वहीं इधर मौसम विभाग ने भारी बारिश का अनुमान जताया है कि मौसम विभाग के वैज्ञानिकों का कहना है कि मानसून ट्रफ लाइन वर्तमान में दमोह से होते हुए लो प्रेशर एरिया तक विस्तृत है। आंध्र प्रदेश और ओडिशा के बगल में ही समुद्र तट पर लो प्रेशर एरिया सिस्टम सक्रिय है। वही जिस वजह से आने वाले दिनों में बारिश का दौर फिर से शुरू हो सकता है। जहरीली हो गई mp की घास, खाने के बाद हो रही गायों की मौत। जी हाँ, मध्य प्रदेश की घास जहरीली हो गई है, क्योंकि हाल ये है कि घास खाने के बाद मवेशियों की मौत हो रही है। प्रदेश के सतना जिले में यह घटना तब सामने आई जब घास खाने के बाद कई गायों ने तड़प तड़प कर दम तोड़ा। बता दो, करीब डेढ़ दर्जन गायों की मौत हो गई है। इतनी बड़ी संख्या में गोवंश की मौत से हड़कंप मच गया है। मामला दबाने के लिए मृत गायों को आनन फानन में दफना दिया गया है। वही गायों की मौत के बाद इलाके के किसान और पशुपालक भी परेशान हो गए हैं। बता दें, पीएम रिपोर्ट में इस बात की पुष्टि हो गई कि गायों की मौत जहरीली घास खाने से हुई है। डॉक्टरों का कहना है कि खेतों में या मैदान में किसी रसायन का छिड़काव किया गया होगा और बाद में यहाँ की घास मवेशियों ने खा ली। इस कारण घास खाने वाली सभी मवेशियों की मौत हो गई।